Hi guys, welcome to question bank craft. आज मैं आपको लड्डू गोपाल जी की ज्वेलरी और साथ में राखी बनाने के मटेरियल की इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ। आज मैं आपको सारा का सारा बेसिक मटेरियल दिखाऊंगी जिनका इस्तेमाल करके हम बहुत ही इजीली लड्डू गोपाल जी के लिए ज्वेलरी बना सकते हैं और साथ में बहुत ही सुंदर सुंदर राखी भी बना सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है और ये आपको बहुत पसंद आएगा। गाइस, पहले मैंने एक और मटेरियल रिलेटेड वीडियो दिया था जिसमें अभी जैसे हमारी जन्माष्टमी की सीरीज चल रही है ना, तो जन्माष्टमी craft बनाने के लिए क्या क्या चीज़ें चाहिए वो मैंने उसमें दिखाया था। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। ज्वेलरी और राखी बनाने के लिए सबसे फर्स्ट जो चीज़ हमें चाहिए रहती है वो है बॉल चेन। तो ये देखिए गाइस, ये टोटली मेरे पास फोर कलर्स में है। और ये देखिए, ये इस टाइप से ना जो भी हम kanhaji की ज्वेलरी या फिर राखी वगैरह में पैच यूज़ करते हैं ना, जो हम हैंडमेड पैच बनाते हैं उसमें बहुत यूज़फुल रहती है और ये बहुत सारे कलर्स में मार्केट में अवेलेबल होती है। मेरे पास golden, red, rose pink and blue four colours में है ये। रेड वाली बहुत सारे सामान में मिक्स हो गई है तो वो भी मैं आपको आगे दिखा दूंगी। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास स्टोन्स हैं। स्टोन्स भी बहुत यूजफुल रहते हैं हैंडमेड पैच वगैरह बनाने में। एंड गाइज, ये स्टोन्स हमें बहुत सारे कलर्स, शेप, साइजेस हर तरीके से अवेलेबल हो जाते हैं। तो मेरे पास ये ब्लू, ये है सिल्वर और ये है रेड। ये देखिए रेड है और मैंने सर्कुलर लिए हैं। चारों के चारों पैकेट्स में जो स्टोन्स है साइज सेम है इनका। ये यहाँ पे गोल्डन कलर में है। तो आगे बहुत सारे अमेजिंग अमेजिंग kanhaji के लिए हम ज्वेलरी बनाएंगे और राखी के भी बहुत सारे वीडियोस मैं पोस्ट करने वाली हूँ, तो उसमें हम इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे। और एज ऑलवेज मैं कुछ ना कुछ यूनिक आपको बनाना सिखाऊंगी। नेक्स्ट यहाँ पे ये हमारे पास है कलरफुल बीड्स। मोती वगैरह बहुत ज़्यादा यूजफुल रहते हैं, जैसे कि kanhaji के लिए कोई भी ज्वेलरी बनानी हो तो मोती वगैरह पिरो के हम बना सकते हैं। माला वगैरह कोई तैयार करनी हो तो उसमें बहुत यूजफुल है। राखी में भी बहुत काम आते हैं बीड्स। ये देखिए गाइज, ये ब्लू, ग्रीन, ऑरेंज बहुत सारे कलर्स में मेरे पास। ये है navy blue, this is silver, green और ये आपको भी बहुत सारे कलर्स में मार्केट में मिल जाएंगे। साइज वाइज बड़े छोटे जैसे आप चाहें आप वैसे इनको परचेज कर सकते हैं। और ये गाइज वो रेड वाली बॉल चेन है जो बहुत सारे मटेरियल में मिक्स हो गई थी, तो ये अभी यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ खोल के। ये देखिए गाइज, ये रेड कलर की बॉल चेन है मेरे पास। मैंने बॉल चेन बहुत ज़्यादा बल्क में ली थी तो मुझे इसका प्राइस काफ़ी सही पड़ गया। ये देखिए, ये इस टाइप से बॉल चेन है और बहुत सारे डी I wise में हम इनका यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है साटन रिबन जो राखी में बहुत काम आते हैं। राखी के लिए मैं रिबन यूज़ करने वाली थी, that's why मैंने इनको ये देखिए पतले वाले रिबन बाय किए हैं। और बहुत सारे कलर्स शेड्स में है ये, जैसे कि blue, sky blue, pink, yellow, rose pink, red, yellow, बहुत सारे कलर्स हैं।
नेक्स्ट है हमारे पास गोटा फ्लावर्स, जो राखी बनाने में बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहते हैं। मैं आगे आपको गोटा फ्लावर्स से बहुत सुंदर सुंदर राखियाँ बनाना सिखाऊंगी। और ये देखिए बहुत सारे कलर्स में आ जाते हैं, जैसे golden, silver, golden plus pink, golden plus red, साथ में सिल्वर प्लस ग्रीन, जो मैं आपको यहाँ पे दिखाई रही हूँ। साइजेस में भी बहुत सारे में अवेलेबल होते हैं, जैसे बड़े छोटे हर तरह के आपको ये मिल जाते हैं। और साथ में गाइस ये स्टार शेप के गोटा फ्लावर्स भी अवेलेबल होते हैं मार्केट में। नेक्स्ट ये मेरे पास मिरर्स हैं, जो भी बहुत यूजफुल रहते हैं पैच बनाने में। कतली शेप के मिरर्स हैं और मिरर में भी साइजेस, शेप्स बहुत तरह के आपको अवेलेबल मिल जाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास मोती है। ये मैंने वाइट बीड्स का पूरा एक फुल पैकेट खरीदा था, क्योंकि मुझे kanhaji की ड्रेसेस, कोई भी craft होता है ना kanhaji का, यानी कि जैसे ज्वेलरी वगैरह हो गया, उसमें बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट रहती है बीड्स की, तो इसलिए मैंने फुल पैकेट लिया था। तो बीड्स का मैंने काफ़ी बड़ा पैकेट लिया। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास फोम फ्लावर्स हैं मल्टीपल कलर्स में। तो ये टोटली यहाँ पे ट्वेल्व फ्लावर्स हैं और ट्वेल्व पूरे बंच हैं बड़े बड़े फ्लावर्स के, और एक बंच में ट्वेल्व फ्लावर्स है। Totally one forty four pieces हैं। बाकी सब चीज़ें मैंने लोकल मार्केट से खरीदी थी, बट फोम फ्लावर्स मैंने ऑनलाइन अमेजोन से परचेज किए थे। नेक्स्ट हमारे पास ये ग्लिटर शीट्स है, ग्लिटर फोम शीट्स, जो कि राखी बनाने में बहुत यूजफुल है। इनसे बहुत सुंदर सुंदर राखी आप बना सकते हैं और मैं भी आगे आपको बहुत सारी राखियाँ बनाना सिखाऊंगी। नेक्स्ट जो ज्वेलरी राखी दोनों चीज़ों में बहुत यूजफुल है वो है बुकरम, जो पैच बनाने में हम एज अ बेस यूज़ करते हैं। इसके ऊपर फेविकॉल, फैब्रिक ग्लू या फेविबॉन्ड, जो भी ग्लू आप यूज़ कर रहे हैं, उसकी मदद से आप बहुत सुंदर सुंदर पैच इन सभी डेकोरेशन मटेरियल का इस्तेमाल करके बना सकते हैं। तो गाइज़ ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को भी सब्सक्राइब करें रोजाना इसी तरीके की क्रिएटिव एंड यूनिक वीडियोस को देखने के लिए। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, Hare Krishna, Radhe Radhe.